नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पे स्वागत और अभिनंदन है। आज का हमारा महत्वपूर्ण टॉपिक और कंटेंट राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व और राजस्थान के प्रमुख व्यक्तित्व में हम आज क्रांतिकारियों की बात करने वाले हैं। तो पहले क्रांतिकारी हैं अमरचंद बाठिया। तो अमरचंद बाठिया का जन्म सत्रह सौ इक्यानवे में बीकानेर में होता है, बीकानेर जिले में। इन्हें ग्वालियर का नगर सेठ भी कहा जाता है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने लक्ष्मीबाई और तांता टोपे का सहयोग किया था। तो ये ग्वालियर में अपना व्यापार करते थे, इसलिए इन्हें ग्वालियर का सेठ कहा जाता है। इस कारण इन्हें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने लक्ष्मीबाई और तांता टोपे का सहयोग किया, इसलिए इन्हें द्वितीय भामाशाह या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का भामाशाह भी कहा जाता है। अंग्रेजों ने इन्हें जून अठारह सौ सत्तावन में ग्वालियर में पेड़ के नीचे फांसी दे दी गई। यानी ये क्रांति अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान से शहीद होने वाले प्रथम व्यक्ति थे। इन्हें राजस्थान का मंगल पांडे के नाम से भी जाना जाता है। दूसरे क्रांतिकारी हैं अर्जुन लाल सेठी, और अर्जुन लाल सेठी जी का संबंध है वो जयपुर से है। अर्जुन लाल सेठी का संबंध है वो जयपुर से है। 1880 में इनका जन्म होता है जयपुर में, जैन परिवार में, और इन्होंने इलाहाबाद से अपना बीए किया और चौमू में इन्हें जिलाधीश का पद मिला था, पर इन्होंने इस पद को ठुकरा दिया। इनका कहना था कि सेठी अगर नौकरी करेगा तो अंग्रेजों को बाहर कौन निकालेगा। सेठी जी जयपुर में जन जागृति के जनक माने जाते हैं और राजस्थान के दधीची माने जाते हैं, राजस्थान के लोकमान्य तिलक कहलाते हैं और इनको लोकमान्य तिलक की उपाधि राम नारायण चौधरी ने दी थी। कहा जाता है कि अर्जुन लाल सेठी चौमू में देवी सिंह के यहाँ शिक्षक भी रहे और 1905 में अर्जुन लाल सेठी ने जैन शिक्षा प्रचारक समिति की स्थापना की थी 1905 में। महत्वपूर्ण फैक्ट है, 1905 की साल थी जब जैन शिक्षा प्रचारक समिति की स्थापना की गई। बाद में इस सोसाइटी ने अजमेर स्थानांतरित कर दिया इस सोसाइटी को, और फिर 1908 में वापस जैन वर्धमान पाठशाला के नाम से इसे जयपुर लाया गया। इस, इस संस्था का मुख्य उद्देश्य था वो था क्रांतिकारी युवक तैयार करना, और इसमें अध्यापक विष्णु दत्त को रखा गया। 1912 का होर्डिंग्स बम कांड में सेठी जी शामिल थे और इनके अमीरचंद नामक एक मुखबिर ने बताया था कि अर्जुन लाल सेठी के दिमाग की ही ये उपज थी कि 1912 में होर्डिंग्स कांड को अंजाम दिया गया। 1915 में सशस्त्र क्रांति की जिम्मेदारी जो दी गई वो अर्जुन लाल सेठी को दी गई थी। अर्जुन लाल सेठी ने मोती चंद और चार विद्यार्थियों को आरा बिहार मुगल सराय में जैन संत को लूटने के लिए भेजा था। तो आरा कांड से भी इनका संबंध था, होर्डिंग्स बम कांड से भी इनका संबंध था और मोती चंद को फांसी, विष्णु दत्त को आजीवन कारावास और अर्जुन लाल सेठी को पाँच साल की यहाँ जेल सुनाई गई, सजा सुनाई गई। तो इन्हें वेलूर जेल रखा गया। कई बार जेल का जो मिलान वाला ऑप्शन है उसमें भी ये प्रश्न पूछा जाता है। वेलूर जेल में सेठी जी ने सत्तर दिन तक भूख हड़ताल की थी और वेलूर से वापस आते समय महाराष्ट्र में बाल गंगाधर तिलक से मिलते हुए आए और बारदोली गुजरात में सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में सेठी जी का स्वागत हुआ। सेठी जी की बग्घी में घोड़ों के स्थान पर छात्रों ने स्वयं बग्घी खींचकर पूरे शहर में घुमाया। इसके बाद सेठी जी अजमेर आ गए और अपना नाम करीम खां रख लिया। काकोरी ट्रेन कांड से भी इनका संबंध है। डकैती से भागे असफ खा उल्ला खां थे उन और मेरठ षड्यंत्र के केस से भागे शौकत अली थे, उनको भी सेठी जी ने शरण दी और इनकी मृत्यु अजमेर में हुई। सेठी जी हिंदू मुस्लिम समन्वय के क्रांतिकारी थे और इनकी पुस्तक शूद्र मुक्ति, परामर्श यज्ञ और मदन पराजय महेंद्र आदि इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं। नेक्स्ट हमारे क्रांतिकारी हैं। नेक्स्ट क्रांतिकारी हैं बाल मुकुंद बिस्सा। बाल मुकुंद बिस्सा का जन्म नागौर के डीडवाना तहसील में पीलवा गांव है, वहां पे हुआ था और 1924 में इन्होंने चरखा एजेंसी और खादी भंडार की स्थापना की। 1942 में जयनारायण व्यास के नेतृत्व में एक जन आंदोलन हुआ और उसी दौरान बिस्सा को 9 जून 1942 को जब भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था, आंदोलन से पहले की घटना है, 9 जून 1942 को भारत रक्षा कानून के अंतर्गत इनको बंदी बना लिया जाता है और जोधपुर जेल में भूख हड़ताल के कारण इनका स्वास्थ्य खराब हो गया और वहां इनकी मृत्यु हो जाती है। इनको राजस्थान का जतिन दास भी कहा जाता है। नेक्स्ट और महत्वपूर्ण क्रांतिकारी सागरमल गोपा, जिनका संबंध जैसलमेर से है। सागरमल गोपा का संबंध, सागरमल गोपा का 1900 ईस्वी में जैसलमेर में जन्म होता है।
इन्होंने जैसलमेर में गुंडा राज और आज़ादी के दीवाने रघुनाथ सिंह का मुकदमा ये पुस्तकें लिखी थी। गुंडा राज, आज़ादी के दीवाने और रघुनाथ सिंह का मुकदमा, इन ये पुस्तकें इनके द्वारा लिखी गई, जिसमें इन्होंने जैसलमेर राजशाही के जो गलत कार्य थे, काले कारनामे थे, उनकी आलोचना इन पुस्तकों में की, जिसके चलते इन्हें राजद्रोह के आरोप में 24 मई 1941 को जेल में डाल दिया। और इनके समय में जैसलमेर के शासक थे जवाहर सिंह, जेलर थे गुमान सिंह, और इन्होंने गोपा जी पर मिट्टी का तेल डालकर इनको जिंदा जला दिया और इनकी जांच के लिए गोपाल स्वरूप पाठक आयोग की स्थापना की गई थी। इनकी मृत्यु के बाद खून का बदला खून नारा दिया गया था। सेठ दामोदर दास राठी एक प्रमुख क्रांतिकारी। सेठ दामोदर दास राठी अठारह सौ चौरासी में जैसलमेर के पोकरण में इनका जन्म होता है। बाद में ब्यावर आ गए और इन्होंने राजस्थान की प्रथम सूती वस्त्र मिल दी कृष्णा मिल के नाम से स्थापना कर दी। 1915 में इन्होंने सशस्त्र क्रांति में गोपाल सिंह खैरवा की मदद की और सशस्त्र क्रांति के भामाशाह ये कहे जाते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के भामाशाह हमने ऊपर देख लिया और सशस्त्र क्रांति के भामाशाह कहलाते हैं वो हैं सेठ दामोदर दास राठी। राठी ने 1916 में ब्यावर में होम रूल होम रूल जो लीग थी उसकी स्थापना की और ब्यावर में ही इन्होंने सनातन धर्म और नव भारत विद्यालय की स्थापना की। नेक्स्ट क्रांतिकारी हैं वो हैं गोपाल सिंह खैरवा। राजस्थान के प्रमुख क्रांतिकारी गोपाल सिंह खैरवा। इनका जन्म खैरवा ठिकाना अजमेर में हुआ और इन्हें सशस्त्र क्रांति का जनक कहा जाता है गोपाल सिंह खैरवा को। 1910 में केसरी सिंह बारहठ के साथ मिलकर वीर भारत सभा की इन्होंने स्थापना की और विजय सिंह पथिक के साथ टोडगढ़ जेल में रहे। वीर भारत समाज की स्थापना विजय सिंह पथिक ने की थी। इनकी जेल का भी आप ध्यान रखें, क्योंकि ऑप्शन मिलान वाले में पूछ लिया जाता है कि विजय सिंह पथिक का संबंध किस जेल से है, तो टोडगढ़ जेल से इनका संबंध है। केसरी सिंह बारहठ एक महान क्रांतिकारी, राजस्थान के वीर सपूत, इनके बारे में हम देख लेते हैं। केसरी सिंह बारहठ का जन्म 1772 में भीलवाड़ा की शाहपुरा तहसील में होता है। 1903 में वाइसराय कर्जन ने दिल्ली दरबार आयोजित किया था और वहां महाराजा फतेह सिंह को दरबार में बुलाया गया था। तो फतेह सिंह जब दरबार में जा रहे थे उस समय केसरी सिंह बारहठ ने डिंगल भाषा में चेतावनी री चुंगटिया नामक तेरह सोरठे लिखकर भेंट किए। गोपाल सिंह खैरवा के हाथों इन्होंने भिजवाए इन सोरठों को, जिन्हें पढ़कर महाराजा का स्वाभिमान जाग गया और उन्होंने दरबार में भाग नहीं लिया। केसरी सिंह बारहठ ने 1910 में वीर भारत सभा की स्थापना की थी।
गोपाल सिंह खैरवा ने भी इनका साथ दिया। यहाँ जोधपुर के महंत प्यारे लाल की हत्या के आरोप में केसरी सिंह बारहठ को 20 वर्ष की सजा के तौर पर हजारीबाग जेल में रखा गया था, जो कि झारखंड में है हजारीबाग जेल। इन, इनके पुत्र थे प्रताप सिंह बारहठ, जिनकी शहादत का पता इनको जेल में चला। तब उन्होंने कहा कि भारत माता का पुत्र भारत माँ के लिए शहीद हो गया है। ये ऐसे शब्द इनके थे। केसरी सिंह बारहठ को योगी पुरुष, राजस्थान का केसरी भी कहा जाता है और मेवाड़ केसरी कहा जाता है महाराणा प्रताप को। तो राजस्थान केसरी और मारवाड़ केसरी, मेवाड़ केसरी में आप अंतर रखें। नेक्स्ट जो रास बिहारी बोस ने कहा इनके बारे में, वो महत्वपूर्ण फैक्ट है कि एकमात्र बारहठ परिवार जिसने भारत माँ को आज़ाद कराने के लिए पूरे परिवार को झोंक दिया और वर्तमान में बारहठ का परि, बारहठ परिवार है, इन ये मा, माणक महल नामक स्थान कोटा में रह रहे हैं। इनकी पुस्तक केसरी सिंह बारहठ की वो प्रताप चरित्र, राज सिंह चरित्र और दुर्गादास चरित्र और रूठी रानी, इन रचनाओं की इन्होंने, इन पुस्तकों की रचना इनके द्वारा की गई। जोरावर सिंह बारहठ एक महान क्रांतिकारी बारहठ परिवार से इनका संबंध। जोर, जोरावर सिंह बारहठ अठारह सौ तिरासी में इनका जन्म उदयपुर में हुआ। 1912 में दिल्ली दरबार के समय, दिल्ली दरबार आयोजित हुआ 1912 में, उस समय चांदनी चौक में पीएनबी बैंक के ऊपर हार्डिंग्स बम इनके द्वारा फेंका गया और बाद में अमरदास वैरागी के नाम से भूमिगत रहे। इनकी मृत्यु निमोनिया के कारण कोटा के अंतेलिया हवेली में हुई। जोरावर सिंह बारहठ को राजस्थान का चंद्रशेखर कहा जाता है। राजस्थान का चंद्रशेखर कहलाते हैं जोरावर सिंह बारहठ। विजय सिंह पथिक, विजय सिंह पथिक का जन्म एक महान क्रांतिकारी और किसान आंदोलन के जनक, भारत के किसान आंदोलन के जनक विजय सिंह पथिक। इनका जन्म अठारह सौ बयासी में गांव गुढ़ावली, जिला बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश में होता है। तो इनका जन्म स्थल है वो उत्तर प्रदेश है, लेकिन कर्म भूमि इनकी राजस्थान है। विजय सिंह पथिक का मूल नाम भूप सिंह था। विजय सिंह पथिक भारत किसान आंदोलन के जनक कहे जाते हैं और राजस्थान किसान आंदोलन के जनक सीताराम, सीताराम दास कहलाते हैं। विजय सिंह पथिक को टोडगढ़ जेल में बंदी बनाकर रखा गया था, ये ऊपर भी देख लिया हमने। 1916 में विजय सिंह पथिक ने किसान पंच बोर्ड, किसान पंच बोर्ड की स्थापना 1916 में और जिसके अध्यक्ष बनाया गया सीताराम दास को। 1917 में इन्होंने ऊपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की। कई बार पूछा जाता है, महत्वपूर्ण फैक्ट है।
1917 में ऊपर माल पंच बोर्ड की स्थापना विजय सिंह पथिक के द्वारा। 1918 में कानपुर में राजपुताना मध्य भारत सभा की स्थापना इनके द्वारा की गई। 1919 में वर्धा महाराष्ट्र में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की गई और 1920 में इसे अजमेर स्थानांतरित किया गया। नवीन राजस्थान जो कि एक समाचार पत्र था, अजमेर से निकाला गया और इसका बाद में इसका नाम बदल दिया गया और तरुण राजस्थान कर दिया गया। वर्धा से राजस्थान केसरी समाचार पत्र इनके द्वारा निकाला गया। पथिक जी ने अजमेरू नाम के उपन्यास भी लिखा था। एक और महान क्रांतिकारी प्रताप सिंह बारहठ। प्रताप सिंह बारहठ केसरी सिंह बारहठ के पुत्र थे और इनके चाचा थे जोरावर सिंह बारहठ। मिलकर ही इन्होंने होर्डिंग्स की हत्या की योजना बनाई थी। होर्डिंग्स के जुलूस पर बम जोरावर सिंह ने फेंका था। प्रताप सिंह यहाँ से सिंध चले गए और पुनः वापस आने पर इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। बरेली जेल में इनको रखा गया। प्रसिद्ध वाक्य था कि मेरी माँ अगर रोती है तो रोने दे, जिससे सैकड़ों माताओं को न रोना पड़े, क्योंकि जेल में जेलर के द्वारा, अधिकारियों के द्वारा इनसे पूछा गया कि अगर आप राज बता दोगे, इसकी जो जो ये घटना हुई इसका राज अगर आप हमें बता दोगे तो हम आपको फ्री कर देंगे, क्योंकि आपकी माँ आपके लिए रो रही है। तो इन्होंने कहा था कि मेरी माँ रोती है तो रोने दें, जिससे सैकड़ी सैकड़ों माताओं को ना रोना पड़े। प्रताप सिंह बारहठ के ऐसे विचार थे। बहुत कम उम्र में शहीद हो गए थे। नेक्स्ट हैं स्वामी गोपाल दास और इनकी कर्म भूमि थी वो थी चूरू। बालिका शिक्षा के लिए इन्होंने 1907 में पुत्री पाठशाला की स्थापना की थी और हरिजन शिक्षा के लिए कन्हैया लाल डूड के साथ मिलकर कबीर पाठशाला की स्थापना इन्होंने की। जनता को अधिकारों के प्रति जागरूक करने के लिए सर्वहितकारिणी सभा बनाई। 26 जनवरी 1930 को स्वामी गोपाल दास चूरू धर्म स्पूत तिरंगा लहराया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के और महान क्रांतिकारी जिनमें डूंग जी जवाहर जी का नाम प्रमुख रूप से लिया जाता है। अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता संग्राम में सीकर क्षेत्र से काका और भतीजा, रिश्ते में दोनों काका भतीजा डूंगजी और जवाहर जी प्रसिद्ध रहे। डूंगजी से ये शेखावाटी ब्रिगेड में रिसालेदार के पद पे थे। बाद में नौकरी छोड़कर धनी लोगों से देश की आज़ादी के लिए धन मांगने लगे और धन न मिलने पर वहाँ ये डाका डालने लगे और इस धन से वे निर्धन व्यक्तियों की भी सहायता करते। डूंगजी के साले थे भंवरू सिंह।
इन्होंने इन्हें धोखे से पकड़वा दिया था। अंग्रेजों ने इन्हें आगरा के दुर्ग में बंदी बना के रखा था। जवाहर जी ने इन्हें लोटिया जाट जो कि लाडू लाडू जी निठारवाल सीकर से इनका संबंध था, इनके द्वारा इनको मुक्त करवाया जाता है। सरदार हरलाल सिंह एक और क्रांतिकारी, इनका संबंध सरला सरदार हरलाल सिंह का संबंध झुंझुनू जिले से हनुमानपुरा गांव से है। 1901 में इनका जन्म होता है और ये अशिक्षित थे। हरलाल सिंह ने रियासती और जागीरदारी जुल्मों का डटकर विरोध किया। किसान और प्रजामंडल आंदोलन में इन्होंने सक्रिय भूमिका निभाई। विद्यार्थी भवन झुंझुनू की स्थापना कर इन्होंने राजनीति और सामाजिक गतिविधियों का केंद्र बनाया इसको, विद्यार्थी भवन झुंझुनू को। कुशल नेतृत्व के कारण इनके सहयोगियों ने इन्हें सरदार की उपाधि दी थी। कप्तान दुर्गादास कप्तान दुर्गादास चौधरी का जन्म 1905 में नीम का थाना में होता है और इनकी प्रारंभिक शिक्षा अर्जुन लाल सेठी की वर्धमान पाठशाला में होता है। उसके उपरांत ये सांभर और कानपुर में जाते हैं पढ़ने के लिए। चौधरी ने राजस्थान सेवा संघ के अंतर्गत बिजोलिया में कार्य किया। 1903 में स्वाधीनता आंदोलन में शामिल हो गए थे। दुर्गा प्रसाद चौधरी ने एक पत्रकार के रूप में अपनी पहचान बनाई और अजमेर और जयपुर से एक प्रकाशित समाचार पत्र निकाला जिसका नाम था दैनिक नवज्योति। इनके समाचार पत्र का नाम था दैनिक नवज्योति। तो इस तरीके से महत्वपूर्ण क्रांतिकारियों की बात आज हमने की है। इस तरह के महत्वपूर्ण कंटेंट पहले डाले जा चुके हैं। महिला क्रांतिकारियों का टॉपिक भी डाला जा चुका है, अगर आपने नहीं देखा है तो वो देख लें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मिलते हैं नेक्स्ट और मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ, कंटेंट के साथ।